हलो एवरिवन तो आज का हमारा टॉपिक है 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट कैसे इनेबल करें कोई भी सेलफोन बे टेकनिकली बात करें तो 120 हर्ट्स के रिफ्रेश रेट का डिस्प्ले पैनल ही हाता है इसे सॉफ्ट्वेर से अचीव नहीं किया जा सकता है अगर आपके फोन में 120 हर्ट्स की डेडिकेटेड स्क्रीन है तो वेल एन गुड़ बट हम टेक जुगार लेके आए हैं तो प्लीज स्टे विध अस एंड हम देखते हैं 120 हर्ट्स एक्जैक्ली तो नहीं बट आपका फोन बहुत ही स्मूथ काम करने लगेगा कुछ ट्विक्स करने के बाद सो लेट्स स्टार्ट विध इस दिवाइस फिलाल जो हमारे साथ सेलफोन है यह सैमसंग गैलेक्सी M42 नूली लॉंच्ट 5G हैंड सेट है बट इसमें भी 120 हर्ट्स रिफ्रेश रेट नहीं है सो हम देखते हैं इसे कैसे इनेबल करेंगे आप स्लोड डाउन इस वीडियो सो आप स्टेप बाई स्टेप इसे फॉलो कर सको अपने सेलफोन की सेटिंग्स में जाना है जो भी आपका सेलफोन हो एंड आपको डेवलपर मोड इनेबल करना है अभी आप सेटिंग्स में देख रहे हो अबाउट फोन तक यह लास्ट ऑप्शन आपके पास पास होगा यही बिल्ड नमबर से हमारी ट्रिक स्टार्ट होती है तो इनेबल देवलपर मोड आपको बिल्ड नमबर पे थ्री टाइम्स क्लिक करना है आप देख सकते हो मैं बिल्ड नमबर पे थ्री टाइम्स क्लिक करूंगा एंड देन वीड इनेबल दिस डेवलपर मोड see मैंने 3 times प्रेस किया और यह मुझे एक pop-up show कर रहा है you are now one click away तो अगेन एक click कर देते हैं और हमसे यह pin prompt करेगा quickly pin enter करके वीडियो को continue करते हैं pin enter करने के quickly बाद ही हमारा developer mode activate हो चुका है आप देख रहे हो एक prompt हमारे screen पे आया you are now the developer अब यह developer mode है क्या developer mode मतलब कि आप phone के साथ कुछ ऐसे changes कर सकते हो जो शुरुआत में hidden है अब देखो आप about phone के बाद एक नया menu add हो चुका है that is the developer options अब कंपनियां इसे इसलिए बन करके रखती because this is for some android development purpose and ordinary person को इससे मतलम नहीं होना चाहिए फिर भी आप इसे enable कर सकते हो अगर आप android development में हो I will try to make a dedicated video on developer mode बट अभी topic पे focus करते हैं अब हमें क्या करना है तीन चीजों में tweaks करना है और वो तीन चीजे क्या है आप देख सकते हो transition animation scale windows animation scale and animator duration scale यही तीनों चीजों से हमें मतलब है एक पे click करते हैं तो आप देख सकते हो अब basically हर company अपनी animations and transitions में कुछ delay put करती है so that आपको वो अच्छा लग सके हमें यह नहीं करना है हमें इन सारी चीजों को बंद कर देना है so that हमारा phone fast चलता रहे and कोई भी delay या कोई भी duration lag नहीं दिखे तो हम तीनों ही options में animations को off करके रख देंगे और अब आप देखोगे यह refresh इतना smooth होगा so that आप कोई भी delay महसूसी नहीं कर पाऊगे वीडियो अगर justice कर पा रहे होगी तो आप देख सकते हो phone कितना ही ज़्यादा smooth हो चुका है इसको enable करने के बाद so आप अपने device में भी try करो and definitely you will see the results आपको दिससे face करोगे कि yes this thing works if you find this video informative please share this video and subscribe to our channel for our support